नमस्कार ब्रशब राशी करकराशी लाग तथा शत्रू से भाई के यूग बनते हैं इस्त्री संबंधी कष्ट हो सकते हैं कल्यानकारी उपाए दुर्गाजी को खीर का भोग लगाए वा माता पिता की सीवा करे सीहराशी सुप तथा हर्ष का दिन है कुछ नेत्र संबंधी पीड़ा हो सकती है शत्रू परास्त होंगे धनागम अच्छा होगा कल्यानकारी उपाए कुट्टे को तेल चुपडी रोटी खिलाए गनेश इस्मरण करे कन्याराशी कर्ष्ट भाए खर्ष की अधिक्ता से मन अशांत रहेगा संतान को कर्ष्ट दुरघटना इत्यादी से सावधानी बरते कल्यानकारी उपाए केसर चंदन का तिलक लगाए हनुमान जी के दर्शन करे तुलाराशी हानी भाय कष्ट पराकरम से हानी कम होगी कुछ अचानक धनलाव के साथ प्रतिष्था में सुधार हो सकता है कल्यानकारी उपाए शनी महाराज के दर्शन करे पीपल को मीठा जल चड़ाए व्रश्यक राशी पराकरम से लाब ही लाब तथा विजय प्राप्त होने की योग है उच्सहा में कोई गलत निर्णाय ना ले कल्यानकारी उपाए हनुमान चालिसा का पाट करे बड़ो की सेवा करे धनुराशी परलिंगी से सुक तथा इस्तरी को कष्ट कुछ लाब हानी के मिले जुले योग है प्रतिष्ठा बढ़ेगी कल्यानकारी उपाए लक्ष्मी जी को खीर तथा शेव जी को दूद चड़ाए बात करते हैं मकर राशी की राज्य से भय तथा हानी की संभावना है तथा समाज में पराकरम से लाब के योग बनते है दुरगटना से बचे कल्यानकारी उपाए दुरगाचर शुब्राएगा माता पिता की सेवा करे कुमराशी जय पराजय लाब हानी का खटा मीठा हनूबव होगा अपनी तरफ से बात आगे ना बढ़ाए कश्ट होगा कल्यानकारी उपाए पीपल को दीपक तथा मीठा जल चड़ाए मीनराशी शत्रू परिशान करेंगे लेकिन पराजित होंगे शड़ियंत्र करेंगे अचानक खर्षता हानी के योग है सतर्कता जरूरी है कल्यानकारी उपाए शिर्जी को बिल्व पत्र तथा अर्क पुश्प चड़ाए अर्क पुश्प चानकारी उपाए